हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पूरी तरह से jac board exam pattern के बारे में डिटेल में बात करें हैं। अगर आपने एक जरा भी मिस किया तो यहाँ पर कुछ समझ नहीं पाओगे। पूरी डिटेल में हमने वीडियो बना दिया, कोई भी क्वेश्चन आपके मन में आएगा ही नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। देखो बच्चों, परीक्षा जो होगा दो टर्म में होगा, पिछले साल की तरह दो टर्म में ही होगा, टर्म वन और टर्म टू दोनों में 40-40 अंकों की परीक्षा ली जाएगी। यानी टर्म वन में आपका 40 मार्क्स का होगा और टर्म टू भी आपका 40 अंक का होगा, ठीक, दोनों में 40-40 अंक। तीसरा पॉइंट आते हैं हम लोग, सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव पैटर्न क्या है। यहाँ पर दोनों टर्म का पैटर्न एक समान होगा। ये, ये जो exam pattern है इसमें चेंज किया गया है कि अब क्या कर दिया गया, दोनों टर्म का जो पैटर्न है, जैसे टर्म वन का जो पैटर्न है वही टर्म टू का ही पैटर्न रहेगा, सेम सेम चीज़ नहीं रहेगा, सेम चैप्टर से नहीं रहेगा। ऐसा नहीं समझना कि सेम चैप्टर का सेम चैप्टर का टर्म टू में भी आ जाएगा, ऐसा नहीं। एक बार जो चैप्टर टर्म वन में आ गए उस चैप्टर से दोबारा टर्म टू में क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन जो परीक्षा का पैटर्न है यानी दोनों टर्म का पैटर्न एक समान रहेगा, ठीक है। इसको समझते हैं तो क्या पैटर्न रहेगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। टोटल कितना, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव बराबर फोर्टी मार्क्स, ठीक है। टर्म वन में आपका ये दोनों को मिला के आपको फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक। क्लास एट वाले भी देख ले, नाइन वाले भी देख ले, टेन वाले भी देख ले, इलेवन वाले भी देख ले, ट्वेल्व वाले भी देखे। syllabus से आधा आधा रहेगा, आधा टर्म वन के लिए तो आधा टर्म टू के लिए। समझ गए? यहाँ तक कोई भी बच्चों में बच्चों को डाउट नहीं कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव मिलाकर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। टोटल जो मार्क्स है चालीस मार्क्स टर्म वन के। अब आपको डिटेल में समझना, देखो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी छोटा रहेगा, यानी ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे ये कैसा रहेगा, बहुविकल्पीय होंगे, यानी इसमें आपको चार गो ऑप्शंस मिलेगा, उस ऑप्शन में कोई एक सही रहेगा, ठीक है। तो ये टोटल क्वेश्चन जो नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे बीस क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से हर क्वेश्चन पे आपको एक नंबर मिलेगा। तो एक एक अंक मिलेगा तो बीस गुना वन, टोटल बीस अंक मिल गए। तो ये किस तरह का क्वेश्चन रहेंगे, बहुविकल्पीय। अब वन वर्ड आंसर, इसमें क्या होता है, पांच क्वेश्चन रहेंगे, वन वर्ड आंसर, यानी एक लाइन पे आपको आंसर, वन एक वर्ड पे आंसर देना है आपको, जस्ट जैसे कोई भी छोटा सा क्वेश्चन हो उसका वन वर्ड हो, ठीक है। तो ये आपका इस पांच क्वेश्चन रहेगा, उसमें हर हर क्वेश्चन पे आपको एक अंक मिलेंगे, यानी कितना वो पाँच गुना एक, टोटल पाँच अंक हो गए। ये किस तरह का क्वेश्चन रहेगा, वन वर्ड जो आंसर रहेगा अति लघु उत्तरीय रहेगा, यानी बहुत ही छोटा आंसर देना पड़ेगा, बहुत ही छोटा, ठीक है। जैसे धारा का एसआई मात्रक क्या है, एम्पियर, तो बहुत छोटा हो गया, तो इसी तरह का रहेगा। वो एक तीसरा जो टाइप आ रहा है वन लाइन आंसर, इसमें क्या होता है, वन लाइन आंसर मतलब लघु उत्तरीय क्वेश्चन रहेगा, एक लाइन में आपको आंसर लिखना है। ये कितने क्वेश्चन रहेंगे, पाँच क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें इसमें भी आपको एक अंक मिलेंगे। तो टोटल तीस प्रश्न एक अंक वाले पूछे जाएंगे। तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है कि टोटल तीस जो प्रश्न है वो एक अंक वाले पूछे जाएंगे, यानी नंबर पूरी बटोर लो, बस थोड़ा सा डिटेल पढ़ो, बढ़िया से पढ़ो, आराम से तुम लोग नंबर अच्छे नंबर से पास करोगे, हम तो बोलते हैं। तीस प्रश्न और हर प्रश्न आपके एक एक अंक वाले पूछे जाएंगे, तो एकदम बस थोड़ा डिटेल में पढ़ो।
एकदम तीस नंबर तो आसान से, आसानी से यहाँ से उठा लोगे तुम। अब हम इधर आते, तीन क्वेश्चन रहेगा, तीन क्वेश्चन रहेगा, उसमें से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन कैसा रहेगा, अढ़ाई नंबर वाला तीन क्वेश्चन रहेगा, एक नंबर वाला समझ गए टोटल कितने क्वेश्चन रहेंगे, तीस क्वेश्चन एक नंबर वाले रहेंगे। और यहाँ पर अढ़ाई नंबर वाले जो क्वेश्चन रहेंगे तीन क्वेश्चन रहेंगे, जिनमें से दो क्वेश्चन आपको बनाना है, तो दो गुना अढ़ाई यानी पाँच मार्क्स। यहाँ पर पढ़ सकते हैं आप, ढाई अंक के तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें दो प्रश्नों का उत्तर परीक्षार्थी को, यानी जो परीक्षा दे रहे हैं उनको दो ही प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। ठीक, अब आते हैं, दो क्वेश्चन रहेगा, दो क्वेश्चन में एक ही क्वेश्चन आपको बनाना है। ये क्या रहेगा, पाँच नंबर वाला क्वेश्चन रहेगा। दो क्वेश्चन में एक क्वेश्चन बनाना है, आपको पाँच नंबर मिलेंगे यानी पाँच मार्क्स। तो उधर तीस हुआ और इधर दस अंक हो गया, टोटल चालीस अंक हो गया। पाँच अंक के प्रश्न के लिए परीक्षार्थी को दो विकल्प दिए जाएंगे, यानी दो ठो क्वेश्चन दिए जाएंगे, उनमें से एक ठो बनाना है, समझे, दो क्वेश्चन में एक क्वेश्चन बनाना है, तो टोटल आपका चालीस मार्क्स यानी चालीस अंक हो गया। समझ गए पैटर्न, समझ गए परीक्षा में एग्जाम का क्या पैटर्न है वो भी क्लियर तरीके से आप समझ गए। यहाँ पर कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। ठीक है, अब हम आते हैं यहाँ पर टर्म वन हो गया आपको चालीस मार्क्स और टर्म टू हो गया आपका चालीस मार्क्स, टोटल अस्सी मार्क्स हो गया। आंतरिक मूल्यांकन आपको बीस अंक के हो जाएंगे। अब टर्म वन का जो एग्जाम होगा सारा डिटेल में बताते रहे, कब आएगा मॉडल क्वेश्चन पेपर सारी बात करेंगे। टर्म वन का जो एग्जाम होगा वो नवंबर के अंत, यानी हो सकता है अट्ठाईस नवंबर, उनतीस नवंबर, या तो दिसंबर के प्रथम सप्ताह, यानी दिसंबर का अगर दिसंबर घुसता है तो प्रथम सप्ताह यानी सात दिसंबर, आठ दिसंबर, छः दिसंबर, इस तरीका का रह सकता है। ठीक, ये भी चीज़ क्लियर हो गया। अब बात करते हैं टर्म टू परीक्षा। टर्म टू, टर्म टू जो परीक्षा होगा वो मार्च 2023 में होगा। मॉडल क्वेश्चन पेपर कब आएगा, तो मॉडल क्वेश्चन पेपर आपको ये सप्ताह आने का पूरा संभावना है। जेसीईआरटी जो है मॉडल क्वेश्चन पेपर तैयार करता है, जैसा कि आपको पता है। तो शिक्षकों ने मॉडल क्वेश्चन पेपर, मतलब जेसीईआरटी के द्वारा ही मॉडल क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, तो शिक्षकों ने मॉडल क्वेश्चन पेपर तैयार करके जेसीईआरटी को दे दिया, यानी ऑलरेडी आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर तैयार हो गया है। अब ये जेसीईआरटी पास है अभी फ़िलहाल। अब ये जेसीईआरटी क्या करेगा, मॉडल प्रश्न पत्र को जैक को उपलब्ध कराया जाएगा। तो बस ज़्यादा दिन बचा नहीं, बस आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर तैयार है, तो कुछ ही दिन में आपको आपका यानी कि ये सप्ताह तक आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर भी आ जाएगा। और यहाँ पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर का तैयारी करवाएंगे, इसलिए सपोर्ट करें इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा। आप सभी का सपोर्ट रहा तो हम बहुत आगे आप लोगों के लिए काम करेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा फर्स्ट टाइम आए हैं तो। Thanks for watching this video.